This program is sponsored by BeSure.
लगातार बढ़ता पोल्यूशन, डर्ट और सन एक्सपोजर आपकी त्वचा की भीतरी सतह तक जाकर उसे नुकसान पहुंचाता है। इसलिए अपनाएं बी श्योर का 100% आयुर्वेदिक black and beauty charcoal soap और सुरक्षा करें अपनी त्वचा के भीतर से। BeSure black and beauty charcoal soap आपकी सुरक्षा करे नौ मेजर स्किन प्रॉब्लम से।
Be sure is my passion and passion is forever.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम योग और आप में, और मैं हूं आपके साथ पूजा। और हमेशा की तरह स्टूडियो पे आज हमारे साथ मौजूद है योग गुरु सुधीर राणा जी। सुधीर जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार जी।
जी, तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम अपने हर कार्यक्रम के एपिसोड में हम एक विषय पर चर्चा करते हैं, विषय जो कि आपसे और हमारे जीवन से जुड़ा हुआ होता है। तो आज का हमारा विषय है डिप्रेशन। जी हाँ, तनाव आज की भागती दौड़ती जिंदगी में एक ऐसी बीमारी बन चुकी है जिस वजह से लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं, उनके चेहरे पे उनकी परेशानियां दिखने लगती है और इस डिप्रेशन के कारण वो कई बार ऐसी स्थिति में आ जाते हैं कि उनको अपना जीवन भी जीना अच्छा नहीं लगता। और इसी विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ सुधीर जी मौजूद हैं। सुधीर जी, आजकल की जो जिंदगी हो गई है वो भागती दौड़ती सी हो गई है। लोगों के लिए अपने अपने पास के लिए भी लोगों के पास वक्त नहीं है, लोग अपने खुद के लिए भी टाइम नहीं निकाल पाते। पर कई बार ऐसा होता है कि कभी इन छोटी बड़ी चीज़ों को लेकर वो एक डिप्रेशन में चले जाते हैं और डिप्रेशन जो तनाव का सबसे बड़ा वर्ड माना जाता है और इस डिप्रेशन की वजह से लोगों को काफ़ी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो हम चाहते हैं कि आप हमारे दर्शकों को सबसे पहले ये बताएं कि डिप्रेशन है क्या।
देखिए, डिप्रेशन कोई साधारण रोग नहीं है। डिप्रेशन जो है बहुत सारे रोगों का एक कारण है और जिसमें हम लोग किसी भी तरह की चीज़ों से जिनसे हम जूझ रहे होते हैं, वो चाहे हमारी फाइनेंशियल स्टेजेस हों, चाहे हमारी लाइफस्टाइल में किसी तरह की डिस्टर्बेंस चल रही हो, चाहे हमारे कामकाज में किसी भी तरह का, तो ये सारे रीज़न जो हैं हमें इस तरफ ले जाते हैं। इसमें हमारा जो ब्रेन है वो एक ख़ास किस्म की स्थिति में आ जाता है जिसकी वजह से हम धीरे-धीरे रोगों को जो है आमंत्रण देना शुरू कर देते हैं और शरीर के अंदर धीरे-धीरे कई तरह के विकार, हार्ट से संबंधित, लीवर से संबंधित, ब्रेन से संबंधित, इवन हम जो है ऐसी स्थिति में भी पहुंच जाते हैं कई बार कि आत्महत्या तक लोग कर बैठते हैं। तो ये छोटी प्रॉब्लम होते हुए भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और आजकल की भागम भाग की ज़िंदगी में ये एक मुख्य कारण है। तो इस पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है।
जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि एक बहुत छोटी सी बीमारी है, पर ये छोटी बीमारी जीवन में इतना बड़ा रूप ले लेती है कि पता ही नहीं चलता कि आप अपने जीवन को किस मोड़ पे लेके जा रहे हैं, क्यों आप अंदर ही अंदर घुटते रहते हैं, परेशान होते रहते हैं। तो ऐसे कुछ सिम्टम्स होते हैं, यदि हमारे आसपास भी कुछ लोग हैं, यदि हमें शुरुआती तौर पर तो नहीं पता चलता कि वो डिप्रेशन में है या उसे अंदर किसी तरह की परेशानी है, तो जो सिम्टम्स होते हैं डिप्रेशन के वो क्या होते हैं?
इसमें क्या है कि शुरू शुरू में अगर आपको किसी को पहचानना है या आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप सबसे पहले तो इंसान जो है वो अकेलापन महसूस करना शुरू कर देता है। मतलब भरे पूरे परिवार के अंदर एक व्यक्ति के अंदर अकेलापन, उदासी, हर वक्त उसे भूख ना लगना, चिंता सताता रहना, छोटी छोटी चीज़ों पर उसका रिएक्शन, उसको किसी भी तरह की कोई भी छोटी सी छोटी घटना जो है वो भी उसके ब्रेन पर पूरी तरह प्रभाव डालती है। कोई छोटा सा भी सदमा उसको सहन करने की क्षमता उसके अंदर कम हो जाती है, जिसकी वजह से उसके शरीर में कई तरह के विकार आ जाते हैं। मतलब आप एक आदमी को कोई खबर सुनाते हैं और उसके जो है हाथ पैर ठंडे हो जाते हैं, वो फेंट होकर के गिरना शुरू हो जाता है और साथ में जो है उसके हाथ पैर जो हैं वो बिल्कुल ठंडे होकर के जो है वो ब्रीदिंग ट्रबल में चला जाता है, श्वास की दिक्कत होनी शुरू हो जाती है।
जी बिल्कुल।
तो इस तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं वो आमतौर पे देखी जाती हैं। कई बार जो है आप कहीं भी बैठे हुए हैं और आप देख रहे हैं कि किसी तरह का कोई व्यक्ति जो है वो ज़रा सी बात पर बहुत ज़्यादा जो है वो रिएक्शन कर रहा है, तो समझ लीजिए कि वो कहीं ना कहीं किसी इंटरनल प्रॉब्लम के साथ या पारिवारिक प्रॉब्लम के साथ या अपने लाइफस्टाइल के अंदर ऐसे किसी मोड़ पर चल रहा है जिस वजह से उसकी सहन शक्ति में काफ़ी कमी आ चुकी है। तो ये सब डिप्रेशन के ही रूप हैं।
जी बिल्कुल, और डिप्रेशन को समझना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि डिप्रेशन यूँ झटके में नहीं आता है, इससे वक्त लगता है।
बिल्कुल।
एक एक स्टेप बाय स्टेप लोगों को अंदर से अंदर ये जो डिप्रेशन है वो खा जाता है और धीरे धीरे लोगों को लगता है कि हाँ वो डिप्रेशन का शिकार हो चुके हैं या उसे कोई ऐसी परेशानी है जो बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है।
बिल्कुल।
जी मैं आपसे जानना चाहूँगी कि डिप्रेशन जो एक आज के डेट में बहुत ज़्यादा बड़ी बीमारी बन चुकी है, लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, तो डिप्रेशन में तो वो चले जाते हैं, पर आप नेचुरोपैथी के डॉक्टर हैं, आपको प्राकृतिक का बहुत ज़्यादा ज्ञान है, तो हम चाहते हैं आप हमारे दर्शकों को बताएं कि इस डिप्रेशन से निकलने का कौन सा उपाय है, क्योंकि डिप्रेशन में तो जाना बहुत मुश्किल है, पर क्या निकलना आसान है या नहीं?
हम्म। नहीं, देखिए, निकलने के लिए सबसे पहले जो भी व्यक्ति इस तरह की परेशानी से जूझ रहा हो उस व्यक्ति को समझने की ज़रूरत है, उसके बारे में समझने की ज़रूरत है कि वो किस वजह से परेशान है, और फिर आप ये समझ लीजिए कि हमें उसे क्योर करना है और आपको इसके लिए कुछ एफर्ट्स ये करने होंगे कि उसकी आदतों को, उसके व्यवहार को आपको झेलना होगा एक तरह से, क्योंकि वो किसी भी तरह का रिएक्शन आपके साथ दे सकता है। लेकिन क्योंकि आपको मालूम है कि वो बीमार है, उसको आप बताए बिना आप उसका इलाज कर सकते हैं। तो आप उसको किसी भी प्रकार खुश करने की कोशिश करें, उसकी हर छोटी बड़ी इच्छाओं को पूरा करिए, जिससे कि उस पर जो है मानसिक तौर पर उस इन चीज़ों का प्रभाव ना पड़े। भोजन में ख़ास तौर से उसका भोजन जो है वो कार्बोहाइड्रेट वो ज़्यादा मात्रा में लेने वाला व्यक्ति हो सकता है, क्योंकि इन लोगों को थोड़ा सा इस चीज़ का असर जल्दी होता है, क्योंकि जो लोग सिर्फ कार्बोहाइड्रेट पर डिपेंड करते हैं या जितने भी आपके बाहरी चॉकलेट्स हैं, चाय, कॉफ़ी, बाहर का तला भुना भोजन, ये सब जो है आपको डिप्रेशन की तरफ ले जा सकता है, क्योंकि धीरे-धीरे जो है ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट की मात्रा लेने से भी आपको शरीर के अंदर जो है ब्रेन के लिए ऑक्सीजन की मात्रा जो है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से भी जो है आपके ब्रेन पर एक ख़ास किस्म का एक प्रेशर पैदा होना शुरू हो जाता है और आपकी जो डिसीज़न लेने की क्षमता होती है, निर्णय लेने की क्षमता, वो कम होती चली जाती है, आपकी याददाश्त कमज़ोर होनी शुरू हो जाती है। तो इस तरह की जब आपके साथ चीज़ें होनी शुरू होती हैं तो आपको उसको वो माहौल देना होता है कि जिसकी वजह से उसके शरीर पर इन चीज़ों का प्रभाव ना पड़े, उसके खान पीन में उन उन चीज़ों की मात्रा को बढ़ाया जाए जो उसके लिए बहुत ज़रूरी हैं। जैसे हरी सब्जियां अगर वो कम लेता है तो उसको ज़्यादा मात्रा में दी जाएं। जिन चीज़ों से जैसे पानी की मात्रा है, पानी भी अगर वो जगह-जगह का पानी ना पिए, एक ही पानी का ज़्यादा सेवन किया जाए, जहाँ से आप जैसे अगर आपके घर का पानी है और बाहर का पानी है, उसमें दोनों में कई बार डिफरेंसेस होते हैं। बाहर जो है आरओ वाटर ज़्यादातर मिलता है, घर के अंदर आपको जो है कई बार एमसीडी का पानी होता है, कई बार आपके घर में भी आरओ वाटर है। तो इन पानी के अंदर भी इन इन तरह की डिफिशेंसीज देखी गई हैं। तो इसलिए एक ही तरह का पानी का वो प्रयोग करे सबसे पहले। और दूसरा जूसेस वगैरह जो कि उसके शरीर के लिए बहुत ज़रूरी हैं, उसमें संतरे का जूस है, मौसमी का जूस है, इस, इसका सेवन करे। नींबू दिन में एक नींबू या आधा नींबू उसको जो है जल में दिया जाए। तो इन सारी चीज़ों को जो है आप उसके भोजन में बढ़ा दें। साथ में जो है भोजन उसका संतुलित हो पूरी तरह से, और उसका माहौल और उसके आसपास का जो भी माहौल है उसमें तनाव भरी जितनी भी चीज़ें हैं वो ना घटित हों, उसके सामने इस तरह की बातें ना की जाएं, किसी भी ऐसी घटना के बारे में उसे एकदम ना बताया जाए जो कि उसको तंग कर सकती है या उसके ब्रेन पर प्रेशर डाल सकती है। तो इन छोटी छोटी चीज़ों का हमें ध्यान रखना होगा।
जी बिल्कुल, तो हमारा खास कार्यक्रम यही है योग और आप, यानी कि योग की समस्या के साथ साथ हम की समस्या आप तक पहुंचाते हैं। और जब जब योग की बात आती है तो स्वाद से जुड़ी जो भी बातें सामने आती हैं उसमें खान पान को लेकर हम हमेशा ही चर्चा करते हैं, क्योंकि खान पान का असर हमारे जीवन पे बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो जैसा कि आपने बताया कि खान पान को लेकर भी डिप्रेशन वाले व्यक्ति को बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ता है, सचेत रहना पड़ता है। पर आपने ये भी बताया कि जो डिप्रेशन में है उसके आसपास का जो माहौल होता है, जो आसपास के लोग होते हैं, उन्हें भी डिप्रेशन वाले व्यक्ति के साथ उसी तरीके से ट्रीट करना होता है। तो कुछ ऐसे टिप्स हम चाहते हैं आप हमारे दर्शकों को दें कि यदि उनकी साथी या उनके आसपास या उनके परिवार में कोई एक ऐसा व्यक्ति है जो डिप्रेशन का शिकार हो, हो चुका है, तो उनके साथ हमें कैसा व्यवहार करना चाहिए?
देखिए, व्यवहार में यही है कि आप जो हैं उनको किसी भी तरह का, जैसा मैंने बताया अभी आपको, कि किसी भी तरह का शौक उसको ना दिया जाए, क्योंकि अचानक कोई भी खबर उसके कानों में पड़ने से उसके शरीर के अंदर का जो केमिकल रिएक्शन है, उसके अंदर घटने वाला जो ब्रेन में जो एक्शन होता है, रिएक्शन होता है, वो उसके ऊपर एकदम प्रभावी हो सकता है, उसको एकदम तंग कर सकता है, उसके शरीर के अंदर उसके हार्ट सिंक कर सकता है। इस तरह के दिक्कतें उसको आ सकती हैं, उसका पेट लूज़ हो सकता है, उसको यूरिन की दिक्कत आ सकती है। ये सब नर्वस सिस्टम से जुड़ा हुआ है, क्योंकि सारा जो उसकी सोच जो है वो इस किस्म की हो जाती है कि वो किसी भी चीज़ को सहन करने में या जो भी उसको लेना है उस चीज़ को, उस बात को, वो उसका रिएक्शन उसको किस तरह से देना है, इस चीज़ पर वो पूरी तरह से कॉन्फिडेंट नहीं हो पा पाता, क्योंकि उसका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो काफ़ी हद तक जो है वो डाउन हो चुका होता है, उसकी will power जो है वो कमज़ोर हो जाती है।
बिल्कुल।
तो इसलिए उसको हर चीज़ एक बर्डन के रूप में नज़र आती है। अगर उसको थोड़ा सा काम भी ज़्यादा करना पड़ जाता है तो भी उस पर ये प्रेशर महसूस होता है। उसे लगता है कि घर में अगर चार लोग हैं तो बाकी लोग उस काम को क्यों नहीं कर रहे हैं, मुझे क्यों करना है, तो भी ये चीज़ देखी गई
जी बिल्कुल।
जी बिल्कुल, लाइफस्टाइल भी बहुत ज़्यादा चेंज हो जाती है, किसी से बातचीत करने में भी बहुत चिड़चिड़ापन सा होता है, या कहीं घूमना फिरना टहलना, किसी से बातचीत करना हो या कुछ एक्टिविटी भी करनी हो तो किसी भी चीज़ में मन नहीं लगता।
है। बिल्कुल। बिल्कुल।
और इसलिए कहते हैं कि कोई यदि डिप्रेशन में चला जाता है तो उसे उस डिप्रेशन से बाहर निकालना बहुत मुश्किल है।
बिल्कुल।
पर आप योग गुरु रहे हैं, आपको योगा की बहुत अच्छी जानकारी है, तो क्या योगा के माध्यम से हम डिप्रेशन को दूर कर सकते हैं?
बिल्कुल, बिल्कुल। योग इसके लिए बहुत ही बढ़िया उपाय है, लेकिन उसमें बस समस्या यही आती है कि जो व्यक्ति डिप्रेशन में होता है उस व्यक्ति को योग के लिए तैयार करना, ये भी घर वालों की ही, हाँ, ये भी घर वालों की ही जिम्मेवारी है कि वो उसको किस तरह से कन्विंस करें कि आप ये करिए, ये आपके लिए किस किस तरह से लाभदायक है।
अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज है।
उसको डायरेक्ट ना बताया जाए कि आप किस बीमारी से जूझ रहे हैं, क्योंकि कभी भी कोई भी डिप्रेशन वाला पेशेंट इस बात को आसानी से एक्सेप्ट नहीं करता है कि वो इस बीमारी से जूझ रहा है। ठीक है, हाँ,
जी बिल्कुल, और कोई भी यदि डिप्रेशन में है तो उसे घूमना फिरना या हमने पहले भी चर्चा की उसे किसी भी काम में मन नहीं लगता, पर वैसे में यदि उसको योगा के लिए रेडी कराना ये अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज है, इसको करवाना अपने आप में एक बहुत बड़ा काम है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
पर योगा जो जीवन में खुशियाँ ला देता है, योग करने से इंसान की जो मेंटालिटी होती है, जो बिहेवियर होता है, मूड फ्रेश हो जाता है, काफ़ी इंसान एनर्जेटिक हो जाते हैं।
हम्म,
तो योग रेडी करवाना अपने आप में चैलेंज है जैसा कि आपने कहा, पर यदि कोई योग के लिए रेडी हो जाए तो हम चाहते हैं आप हमारे दर्शकों को यो योग बताएं जिससे इंसान डिप्रेशन से मुक्ति पा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल। देखिए, डिप्रेशन से मुक्ति के लिए जो सबसे आसान तरीका है जिसे प्रत्येक व्यक्ति कर सकता है, जिसके लिए शरीर चाहे मोटा शरीर हो, पतला शरीर हो, चाहे रोगी शरीर हो, वो भी इसे आसानी से कर सकता है। उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है हमारे प्राणायाम। प्राणायाम जो है वो आप आसानी से कर सकते हैं क्योंकि ये सब ब्रीदिंग टेक्निक्स हैं जिसके करने से आपके शरीर के अंदर, आपके ब्रेन के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीजन पहुंचाई जाती है और आपका जो भी नर्वस सिस्टम उस परेशानी से जूझ रहा है वो धीरे-धीरे ऑक्सीजन के पहुंचने से एक्टिवेट होना शुरू होता है और जागृत होना शुरू होता है और आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बढ़ना शुरू होता है। तो इसमें आप कपालभाति, जिसको आप जो है पाँच मिनट से लेकर के पंद्रह मिनट तक कर सकते हैं और इसको ग्रेजुअली बढ़ाना है, एकदम नहीं शुरू करना है। शुरू में आप इसको हंड्रेड टाइम से शुरू करिए। हंड्रेड टाइम आप इसमें सिर्फ पेट की पंपिंग इसमें करनी है इस तरह से। तो इसको सिर्फ काउंटिंग के साथ आपने चलाना है कि हंड्रेड टाइम से स्टार्ट करके इसको जो है आप फोर हंड्रेड तक ले जा सकते हैं। बस इसको आप उसको रेगुलर कराइए धीरे धीरे। इसके बाद फिर इसको अनुलोम विलोम पे ले आइए। अनुलोम विलोम में आपको लेफ्ट नोस्ट्रल से श्वास को लेना है, राइट से निकालना है, राइट से लेना है, लेफ्ट से निकालना है। इस क्रिया को भी आप पाँच से पंद्रह मिनट तक करा सकते हैं। तीसरी क्रिया है भ्रामरी क्रिया। भ्रामरी में क्या करना है आपको, दोनों अंगूठों से कान को बंद करके इस तरह से इंडेक्स फिंगर से आईज को, मिडिल से नोज को और मुंह से नाक से आपने श्वास लेकर के नाक को हल्का सा दबा करके नाक से आवाज के साथ श्वास को निकालना है इस प्रकार।
तो इस क्रिया को आप तीन बार से लेकर पांच बार तक बड़ी आसानी से कर सकते हैं और साथ में ओम का उच्चारण कर सकते हैं। जब भी आप शांत मन से बैठे हों, आप जो है ओम का उच्चारण कीजिए। ओम के उच्चारण के लिए भी हम जो विधि यूज़ करते हैं उसमें ओ और ऊ को आप छोटा रखिए और माँ को आप लंबा रखिए, इस प्रकार से। तो इसमें आप देख रहे हैं कि जो माँ की ध्वनि है वो ज़्यादा से ज़्यादा लंबी चल रही है। जितना वाइब्रेशन आपके अंदर चलेगी उतना ही आपका नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होगा, माइंड रिलैक्स होगा और अंदर के जितने भी छुपे हुए तनाव हैं, उदासी है, भारीपन है, वो धीरे धीरे रेगुलर करते रहने से खत्म हो जाएगा और आपका मन प्रसन्न रहना शुरू होगा और ये डिप्रेशन, तनाव, ये सब चीज़ें धीरे धीरे आपके शरीर से दूर होनी शुरू हो जाएंगी।
जी, तो आपने देखा कि हमारे योग गुरु ने बताया कि किस किस प्रकार के योग है जिसे करने से आपको तनाव से मुक्ति मिल जाएगी और सारे के सारे योग आपके जीवन में खुशियाँ ला देंगी। तो हम भी आशा करते हैं कि आप इस योग को फॉलो करें और घर पे करें या आपके आसपास भी कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे तनाव है उसे आप ये करवाएं, इसे करवाने के लिए रेडी करवाएं, वो अपने आप में एक बड़ा चैलेंज है। जी, हम आपसे बात कर रहे थे प्राकृतिक उपायों के साथ साथ मेडिसिन की।
हाँ
मार्केट्स में क्या कुछ ऐसे मेडिसिन अवेलेबल हैं या कोई दवाइयाँ ऐसे उपलब्ध है जिसे खाने से डिप्रेशन दूर हो जाता है?
देखिए क्या है कि आम तौर पर जो डिप्रेशन की जननी है वो तनाव, माहौल, इन चीज़ों के अलावा वो भी है जो चीज़ें जैसे दवाइयों का, गलत दवाइयों का सेवन करना या ज़रा सा सर दर्द हुआ आपने बाहर से पेन किलर खा लिया, तो इस तरह की दवाइयाँ भी जो हैं वो डिप्रेशन को धीरे धीरे पैदा कर देती हैं। इसलिए हम जो चीज़ रिकमेंड करते हैं वो वही चीज़ रिकमेंड करने की कोशिश करते हैं कि जिसके अंदर साइड इफ़ेक्ट्स ना हो, पूरी तरह से हर्बल हो और वो आपके शरीर को पूरी तरह से स्वस्थ करें और साथ साथ आपको निरोगी करें। तो जैसा कि आपने पूछा कि कोई दवाई जो कि बड़ा अच्छा काम कर रही है, तो अभी जैसे हमारे बीश्योर कंपनी ने एक बड़ा अच्छा एक डिप्रेशन कॉम्बो एक तैयार किया है जिसमें तीन चार प्रकार की दवाइयाँ हैं।
बिल्कुल। जी।
दवाइयाँ क्या, सारी हर्बल्स हैं, जिसमें आपको एलोवेरा जूस, आंवला जूस, फिर उसमें डिप्रेशन से संबंधित दो तीन ऐसे ऑयल्स हैं और ऐसे कैप्सूल्स तैयार किए हैं जिसमें सारी हर्ब्स भरी हुई हैं, जो कि धीरे धीरे आपके शरीर को जो है एनर्जी देती हैं, आपके मन को जो है वो धीरे धीरे रिलैक्स करती हैं और ऑक्सीजन की मात्रा आपके ब्रेन में बढ़ाती हैं। तो वो बहुत ही साइड इफ़ेक्ट से रहित हैं पूरी तरह से और शरीर पे पूरी तरह काम करती हैं। तो उसको हम दर्शकों को बता सकते हैं कि वो आप किसी भी
जी, तो आपने डिप्रेशन कॉम्बो के बारे में हमारे दर्शकों को बताया, तो इस कॉम्बो की खासियत क्या क्या है? कॉम्बो में आपने बताया कि जूस भी है, तो उसका कुछ प्रोसेस होगा खाने का या कोई टाइम बॉन्ड होगा जिससे खाने से लोगों को डिप्रेशन से मुक्ति मिल जाए?
बिल्कुल, इसको आप जो है बड़ी सिंपल होता है इसको, एक बार आपने इसको सुबह सेवन करना है, एक बार इसको आप रात को सोते वक्त ले लीजिए। मतलब इसके लिए कोई आपको फिक्स करने की ज़रूरत नहीं है कि कब लेना है। एक बार सुबह खाली पेट आप इसका सेवन कर सकते हैं और एक बार रात को सोते वक्त। तो दो टाइम सेवन करने से भी जो है आपको पूरी तरह से आराम आ जाएगा।
जी, तो दर्शकों आपने जाना कि डिप्रेशन कॉम्बो से आपको क्या कुछ सुविधाएं मिल सकती हैं और यदि आप इसे अपने घर तक मंगवाना चाहते हैं तो आपके टेलीविज़न स्क्रीन पर नंबर लगातार फ्लैश हो रहे हैं, आप हमें कॉल करें, हमारे संस्थान से ब्यूश्योर का डिप्रेशन कॉम्बो अपने घर तक मंगवा सकते हैं। और उम्मीद करते हैं कि आपको भी यदि डिप्रेशन की शिकायत है, यदि आपके आसपास किसी व्यक्ति को या आपके घर पर परिवार पर किसी व्यक्ति को डिप्रेशन की शिकायत है तो इस कॉम्बो से आपकी परेशानी जल्द से जल्द दूर हो जाए। जी, हमने मेडिसिन की तो बात की, पर हम योग पे एक बार फिर से आते हैं।
हम्म।
योग एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को स्वस्थ कर देती है, सुखदाई बना देती है और इंसान ऑटोमेटिक बहुत पॉजिटिव फील करने लगता है।
बिल्कुल।
डिप्रेशन के लिए जो आपने योग बताया, वो योग का भी कोई टाइम बॉन्ड होगा कि कब तक करना है? क्योंकि डिप्रेशन में लोगों को आपने कहा कि रेडी कराना वो अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज है, पर यदि कोई रेडी होता है तो उसे कितने दिनों तक फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है?
बिल्कुल। देखिए, जो भी व्यक्ति इस चीज़ से जूझ रहा है और जो भी उसके आसपास कारण मौजूद हैं, उन कारणों को अगर हम जल्दी से जल्दी हटाते हैं और उसको सिर्फ योग का माहौल देते हैं, तो आप जो हैं हफ्ते के अंदर ही उस शरीर, उस व्यक्ति के अंदर जो है इस तरह के रिजल्ट्स देखना शुरू करेंगे, पॉजिटिविटी उसके अंदर आनी शुरू हो जाएगी और धीरे-धीरे जब वो रेगुलर उसका अभ्यास करता रहेगा तो दो से तीन महीने में वो लगभग पूरी तरह ठीक हो सकता है।
जी, तो 2 से 3 महीने में उम्मीद करते हैं कि आप इन चीज़ों को फॉलो करें तो आप लगभग पूरी तरीके से ठीक हो सकते हैं। और हमारी भी बस यही कामना है, इस कार्यक्रम के माध्यम से हमारी बस यही कामना है कि आपके जीवन में भी कोई समस्या है तो आप उससे जल्द से जल्द निजात पा सके। लेकिन योग गुरु हैं आप, डॉक्टर ऑफ नेचुरोपैथी भी रहे हैं, आयुर्वेद रत्ना भी हैं, तो आपसे ये जानना चाहेंगे कि हमारे जीवन में कई सारी ऐसी बीमारियाँ आती हैं जो शुरू तो हो जाती है और ख़त्म भी हो जाती है, पर वो दोबारा फिर से उत्पन्न होने लगती है, दोबारा पैदा हो जाती है।
हम्म,
तो क्या डिप्रेशन, आजकल डिप्रेशन भी एक बीमारी का नाम बन चुका है, तनाव का वक्त गया, अब लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं तो वो एक बहुत बड़ा बीमारी का रूप ले लेते हैं।
बिल्कुल।
क्या डिप्रेशन जैसी बीमारियां भी लोगों के जीवन में दोबारा आ जाती हैं?
बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल आपने किया। क्या होता है कि देखिए, जैसी भी आपकी लाइफस्टाइल होगी, जैसे भी माहौल में आप रहते हैं, तो उस माहौल में जो भी आपको नेगेटिविटी मिल रही है या पॉजिटिविटी मिल रही है, वो आपके रोगों को निर्धारित करती हैं, या आपके शारीरिक अपनी क्षमता, आपकी मानसिक जो संतुलन है, आपकी मानसिक सोच है, वो इस चीज़ पर आधारित है कि आप उस नेगेटिविटी को किस तरह से लेते हैं, पॉजिटिविटी को किस तरह से लेते हैं। तो जब भी आप उस माहौल से नेगेटिव चीज़ को गेन करते हैं तो आप इस तरह की चीज़ों में चले जाते हैं, पॉजिटिविटी को लेते हैं तो पॉजिटिव हो जाते हैं। इसलिए जो भी व्यक्ति इस चीज़ से जूझ रहा होता है और वो एक बार ठीक हो जाता है तो उसको दोबारा भी ये समस्या आ सकती है अगर वो इस तरह के माहौल को दोबारा से ज्वाइन करता है और उसी तरह के माहौल में फिर रहता है। इसलिए कोशिश ये करनी चाहिए कि वो उस तरह के माहौल से बचे और अपने को किसी ऐसे कार्य में व्यस्त करे जिससे कि उसको इस तरह की परिस्थिति से ना गुजरना पड़े। तो ये बहुत ज़रूरी है।
जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही बात कही, क्योंकि आज के जीवन में नेगेटिविटी से दूर रहना बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि आपके आसपास आपको पॉजिटिविटी बहुत कम मिलेगी because negativity इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, लोगों के अंदर भी नेगेटिविटी आ गई है, लोग एक दूसरे से देखकर ही बहुत ज़्यादा चिढ़ने लगते हैं। तो वो चिढ़ते भी इसलिए हैं क्योंकि वो कहीं ना कहीं डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी भी आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा सुख लेकर आएगी, आपको डिप्रेशन से दूर करेगी। पर जी मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि डिप्रेशन की कोई एज बाउंडिंग क्या है? आजकल तो लोग इतने ज़्यादा बिजी हो गए हैं, इतनी सारी लोगों की लाइफ में टेंशन्स हो गई हैं कि ब- बढ़ती उम्र में ही लोग टेंशन लेना शुरू कर देते हैं और ज़्यादा एज हो जाती है, ज़्यादा उम्र हो जाती है तो उनके पास भी काफ़ी सारी टेंशन्स रहते हैं और टेंशन्स का ही कारण कहीं ना कहीं डिप्रेशन भी रहता है।
हम्म, बिल्कुल।
तो आज के जीवन में हम कम एज के लोगों को भी देख रहे हैं कि वो डिप्रेशन का शिकार हो चुके हैं, इसकी क्या वजह है?
देखिए, वजह और उम्र, उम्र का सबसे पहले सवाल आता है। तो उम्र क्या है कि डिप्रेशन किसी भी उम्र में व्यक्ति को हो सकता है, लेकिन हाँ, इसकी जो जड़ें मजबूत होती हैं और परमानेंट उसके शरीर में घर कर जाती हैं, तो वो समझ लीजिए कि 25 से 30 साल की उम्र में आते आते व्यक्ति के मानसिक जो संतुलन है उसमें ये पूरी तरह से समझ लीजिए कि डिप्रेशन की जड़ें गहरी हो जाती हैं, जो इस माहौल से नहीं हटता है, और उसके बाद उसको संभालना उतना आसान नहीं है, क्योंकि फिर वो एक एग्रेसिव व्यक्ति बन जाता है या एक अलग किस्म का व्यक्ति बन जाता है, तो वो थोड़ा सा मुश्किल मामला होता है। और ये स्थिति जो है आजकल हमारी गृहिणियों के साथ ज़्यादा पाई जाती है पुरुषों की निस्बत, क्योंकि उनको घर का ही माहौल होता है, घर में ही उनको बहुत सारे कार्य करने होते हैं और ज़्यादातर जो इंडियन कल्चर है उसमें उनको घर के अंदर ही बाउंडिंग रहती है, घर के काम करो, घर से बाहर निकलने का वक्त कम होता है, तो उसका भी एक डिप्रेशन एक दिमाग में तैयार हो जाता है।
बिल्कुल।
और बहुत सारी और दिक्कतें हैं जो कि आपके लाइफस्टाइल में और आपकी परिस्थितियों के हिसाब से आपके साथ चलती हैं। तो इन सब के लिए क्या होता है कि जैसे ही इस तरह का माहौल शुरू हो तो वैसे तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इस तरह की परिस्थितियों को बड़े प्यार से हैंडल करें, लेकिन फिर भी अगर ऐसा होता है तो कोशिश करनी चाहिए कि साथ-साथ में कुछ पॉजिटिव चीज़ें, जिस तरह से अच्छी फ़िल्में हैं या अच्छे गाने हैं, भजन हैं, इनको सुनने की आदत डालनी चाहिए, जिससे कि हमारा माइंड जो है वो थोड़ा सूदिंग फील करे और इस डिप्रेशन के तनाव से बचे रहें।
जी, बिल्कुल। जी बिल्कुल। और एक अभी हाल में एक सर्वे भी आई थी जिसमें ये पाया गया था कि आज के जीवन में एक फीसदी लोग डिप्रेशन का शिकार हो चुके हैं। जी, आज हमारे पास वक्त की कमी है, पर बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमारे साथ डिप्रेशन जैसे एक भारी विषय पर चर्चा करने के लिए। तो फिलहाल वक्त की कमी है, पर कल एक बार फिर से हाजिर होंगे एक नए विषय को लेकर और सुधीर राणा जी एक बार फिर से हमारे साथ मौजूद रहेंगे और हम चर्चा करेंगे एक नए विषय को लेकर और उम्मीद करेंगे कि आपकी जो भी समस्याएं हैं वो जल्द से जल्द पूरी हो सके। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
लगातार बढ़ता पोल्यूशन, डर्ट और सन एक्सपोजर आपकी त्वचा की भीतरी सतह तक जाकर उसे नुकसान पहुंचाता है। इसलिए अपनाएं बी श्योर का 100% आयुर्वेदिक black and beauty charcoal soap और सुरक्षा करें अपनी त्वचा के भीतर से। BeSure black and beauty charcoal soap आपकी सुरक्षा करे नौ मेजर स्किन प्रॉब्लम से।
Be sure is my passion and passion is forever.